तमिलनादू की 18 वर्षिय छात्र रिफच शरूख ने सबसे छोटा और कम वजन वाला उपग्रह बना कर पूरी दुनिया को आश्चन में डाल दिया इससे भी जादा गर्व की बात यह है कि नासा ने 22 जून को इस छोटी सैटलाइट को SR-4 रॉकेट द्वारा विलॉफ स्पेस फ्लाइट फसेलिटी वर्जीनिया से लॉँच किया रिफच की तीम और उसके शिक्षकों में इस उपलब्री को लेकर काफी खुशी है अबस्पराइट जिए टीम ऐस्पेस खुश में इस भी जादेता हुश्या है पूर्वराष्टपती डॉक्टर अबदूल कलाम के नाम पर इस सैटलाइट का नाम कलाम सैट रखा गया है माच 64 ग्राम का कलाम सैट स्मार्ट फोन से भी हलका है और 3D प्रिंटिंग तक्नीक द्वारा बनाया गया है कलाम सैट को बनाने के लिए इसमें कार्बन फाइबर पॉलिमर का स्थमाल किया गया है कलाम सैट एक टेकनोलोजी डिमोंस्ट्रेटर की तरह काम करेगा और इसका काम टेंपरेचर, रेडियेशन लेवल, रोटेशन बकलिंग और मैगनेटो स्फेर को क्याप्चर और रिकॉर्ड करना होगा गौर्टलब है कि नासा द्वारा आयोजित एक प्रत्योगिता क्यूब्स इन स्पेस में रिफत के डिजाइन को 57 देशों की 86,000 डिजाइन्स में से चुना गया है